वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइज मैं आप सबको थैंक यू बोलना चाहूँगा। अभी जो आप वीडियो को प्यार दे रहे हो, चैनल को अपना सपोर्ट दिखा रहे हो, इतने सारे ऑर्डर आप मेरे को दे रहे हो, मेरे पे ट्रस्ट कर रहे हो, उस वजह से ही इन सारे नए बिल्ड को आपके सामने लाने का और कस्टमर के लिए टॉप नॉच क्वालिटी वाला बिल्ड तैयार करने का मोटिवेशन मौका मिलता रहता है। तो आप अपना सपोर्ट इसी प्रकार से बनाए रखें। तो आज के इस वीडियो में हम फिर से एक Awesome सा बिल्ड डिज़ाइन करने वाले हैं। तो ये देखिए गाइज, हमने एक 220 वोल्ट एसी करंट के साथ चलने वाला डायरेक्ट आपके प्लग में लग जाने वाला एम्पलीफायर डिजाइन किया है। जिस ये देखिए 100 वोल्ट का मोनो आउटपुट वाला एम्पलीफायर है, जिसमें कि इनबिल्ट एस एम पी एस है और इसमें इनबिल्ट ही अपना वायरलेस माइक आप अटैच करके यूज़ कर सकते हो। तो ये देखिए गाइज, मैं आपको रिमोट दिखाना भूल गया था। तो इस प्रकार का रिमोट भी इसके साथ आता है, जिसके सारे बटन यूज करके लगभग आप इसके सारे फंक्शन को यूटिलाइज कर सकते हैं। ये देखिए गाइज, टोटली कंपोनेंट मैंने आपके सामने रख दी है, जितने भी हम यूज हो यूज़ करने वाले हैं इस पूरे बिल्ड में। तो सबसे पहले ये अपना कैबिनेट आ गया, इसकी सारी एसेसरीज आ गई। तो ये इतना सेट सेवन फिफ्टी रुपीज़ का है। उसके बाद अपना ये 100 वोल्ट मोनो बोर्ड आ गया, T original T P A three double one six D two I C इसमें लगी हुई है। Gold-A542 मॉडल का ये बोर्ड है, ये देखिए। तो ये अपना five fifty rupees single piece है। उसके बाद D C twenty four volt four to six ampere S M P S है अपना ये, जो कि अगेन नाइन्टी सिक्स से हंड्रेड वोल्ट का होगा। हंड्रेड वोल्ट का सप्लाई, हंड्रेड वोल्ट का एम्पलीफायर। इसका जो प्राइस है वो फाइव फिफ्टी रुपीज़ है। उसके बाद हम एक प्योर कॉपर में एसी लीड यूज़ करने वाले हैं, ये देखिए। तो इसका जो प्राइस है वो सेवेंटी रुपीज़ है। उसके बाद गाइज हम इसमें ज़ीरो सेवन टू मॉडल की ही यूएसबी पैनल यूज़ करेंगे, जिसमें कि आपको इनकोडर, माइक का जैक, सारे कनेक्टर, रिमोट कंट्रोल और एक पैनल देखने को मिल जाता है। जो इसका प्राइस है वो फाइव थर्टी रुपीज़ है। उसके बाद ज़रूरी कनेक्टर और मेन चीज़ जो इस पूरे बिल्ड को नया बनाती है वो है इसमें हम वायरलेस माइक इंस्टॉल करेंगे। वो माइक की जो कीमत है गाइज वो एट फिफ्टी रुपीज़ रहने वाली है। बहुत ही जेन्युइन क्वालिटी वाला माइक है, आगे हम इसको देखेंगे। तो ये सारे कंपोनेंट है जिसका यूज़ करके हम पूरा बिल्ड डिजाइन करने वाले हैं। सभी कम, अगर आप भी इस कंपोनेंट को परचेस करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में WhatsApp catalogue की लिंक मिल जाएगी, वहाँ से आप देख सकते हो, परचेस कर सकते हो, या इसके बारे में कुछ जानना हो तो डायरेक्टली मैसेज कर सकते हो। चलिए गाइज बिल्ड बनाना शुरू करते हैं। इस वीडियो में गाइज मैं आपको सभी टाइम लैप्स दिखाने वाला हूँ। आपको ईच एंड एवरी कनेक्शन अगर डिटेल में जानना है तो अभी जो आपकी स्क्रीन पे दो वीडियो आ रहे हैं उसका ऊपर एक आई बटन आ रहा है, उस पर जाके आप इसके डिटेल से कनेक्शन समझ सकते हो। तो चलिए बिल्ड बनाना शुरू करते हैं।
तो ये देखिए सिर्फ इतना मैंने फिक्स कर लिया है। अब हमें सिर्फ वायरलेस का जो अपना जो कॉर्डलेस माइक है उसका पीसीबी और अपने मेन पैनल के साथ कनेक्शन। तो चलिए इसको फिक्स करने से पहले आपको कनेक्शन सभी एक्सप्लेन कर देता हूँ मैं। तो सबसे पहले देखिए इसको हम पीछे इस प्रकार से कर लेते हैं। तब इधर देखिए P F four M minus M plus, तो अपना ये जो तीन पिन का जैक है अपना माइक का जैक है। उसके बाद हम आ जाते हैं इसमें। तो ये देखिए इधर अपना एक कनेक्टर है फाइव पिन, इसमें देखिए आउट, केसी, वीसीसी, जीएनडी और आउट। तो ये जो फर्स्ट और लास्ट आउट है ये दोनों कॉमन है, सिर्फ दो पॉइंट दिए है। तो हमें सिर्फ ये चार पिन काउंट करनी है, आउट, केसी, वीसीसी और ग्राउंड। अब जो अपना ये आउट है ये अपना माइक का ऑडियो आउट है, केसी है वो अपना डिटेक्शन के लिए पॉइंट है, यानी कि आप माइक ऑन करोगे तो इसमें डिटेक्ट होगा इसका वायर केसी है। उसके बाद वीसीसी ग्राउंड, इसमें आपको पावर सप्लाई करना है। तो चलिए ये तो टेक्निकल बातें हो गई। अब आप किस तरीके से कनेक्शन इजीली समझ सकते हो और कर सकते हो उसकी बात पे हम आ जाते हैं। सबसे पहले आपको इस प्रकार के दो वायर ले लेने हैं। देखिए दो दो पिन के मैं दो जैक ले रहा हूँ। अब ये देखिए अपना ये आउट और केसी है उसमें हम कनेक्ट कर देंगे अपना ये दोनों साइड डबल पिन वाला जैक। ये देखिए, देखिए हम डायरेक्ट इस प्रकार का कनेक्टर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आपको अच्छे तरीके से समझ में आए इस प्रकार से मैं कर रहा हूँ। तो देखिए सबसे पहले ये अपना आउट और केसी में, आउट में अपना ब्लैक वाला और केसी है उसमें अपना ये ब्लू वाला वायर है। उसके बाद ये देखिए तो ये कनेक्टर आपको किधर लगाना है, ये देखिए इधर मैंने जो आपको दिखाया था ये P F P F four M minus M plus, तो इसमें देखिए एम प्लस और एम माइनस में ये कनेक्टर आपको लगा देना है। जो आउट है वो एम प्लस में लगेगा और जो ये अपना के सी है वो एम माइनस में लगेगा। अपना ये पी एफ और एम माइनस है उन दोनों पिनों को शॉर्ट कर देना है। उसके बाद आपको एक और टू पिन का जैक लगेगा इस प्रकार से।
इसको आपको ये देखिए इधर ग्राउंड और वीसीसी है उसमें कनेक्ट कर देना है और इधर आपको देना है 5 वोल्ट आउटपुट या 5 वोल्ट इनपुट। उसके बाद आपका ये वायरलेस सिस्टम पूरा वर्क होने लगेगा। तो सिर्फ इतने ही कनेक्शन है, इसको हम अभी नहीं कनेक्ट करेंगे क्योंकि ये अपना वायर्ड या कोड वाला जो माइक आता है उसके लिए, उसको अगर आपको यूज़ करना है तो डायरेक्ट ही three pin to three pin connector लग जाएगा। तो फिलहाल अपने वायरलेस सर्किट के कनेक्शन मैंने आपको बता दिए और ये कुछ इसका पीछे का लुक है। तो चलिए सबसे पहले मैं थोड़े बहुत कनेक्शन आपको मोटे-मोटे बता देता हूँ। जिस भाई को कनेक्शन जानना है वो इस पोर्शन को थोड़ा ध्यान से देख लीजिएगा, आपको सारा कुछ पता लग जाएगा। सबसे पहले हम इस मेन लीड की बात करते हैं। तो इसमें से देखिए ब्लैक और रेड दो वायर आ रहे हैं। रेड सीधा ही हमने इस कनेक्टर पे लगा दिया है और एक ये देखिए दो येलो वायर डायरेक्ट ही अपनी स्विच पे जा रहे हैं। एक येलो वायर को दूसरे कनेक्टर पे और जो दूसरा बचा उसको इसके नेगेटिव या ब्लैक वायर के साथ लगा दिया है। तो इस लीड के कनेक्शन कंप्लीट हो गए। उसके बाद ये देखिए इस जो बोर्ड है इसमें तीन कनेक्शन है, ऑडियो इन, डीसी और अपना ये स्पीकर आउटपुट। तो जो स्पीकर आउटपुट है वहाँ पे ये देखिए दोनों को ब्रिज करके या दोनों को कॉमन करके स्पीकर में दे दिया है। डीसी प्लस और माइनस में डायरेक्ट 24 वोल्ट आउटपुट SMPS से इसमें दे दिया है। उसके बाद गाइस ये देखिए ऑडियो इन में क्या किया है, इसमें लेफ्ट राइट और ग्राउंड, लेफ्ट राइट और ग्राउंड तीन वायर होते हैं, तो लेफ्ट और राइट को कॉमन करके ऑडियो इन के पॉजिटिव और ग्राउंड को ग्राउंड में दे दिया है। तो इस बोर्ड के कनेक्शन हो गए। उसके बाद वायरलेस पैनल के कनेक्शन ऑलरेडी मैंने आपको बता दिए है। आउट के कनेक्शन है वो डायरेक्ट ही अपने माइक वाले सॉकेट पे, और उसके बाद इसमें 8 वोल्ट हमें हमने इसमें डीसी 8 वोल्ट इन किए है। वो कैसे, तो देखिए इधर 24 वोल्ट से डायरेक्ट ही 7812 आईसी पे, जो कि 24 वोल्ट को 12 वोल्ट कर रहा है। 12 वोल्ट का एक आउटपुट हमने दिया है 7808 आईसी में, जो कि 12 वोल्ट को 8 वोल्ट कर रहा है। और इसी अपने 7812 का जो आउटपुट है वो हमने 7805 में दिया है, जो कि 12 वोल्ट को 5 वोल्ट करके अपने इस पैनल में दे रहा है। तो ये पावर सप्लाई के सारे कनेक्शन। उसके बाद ये जो अपना इनपुट है ये देखिए उसका ये कनेक्टर है, इसको डायरेक्ट ही हमने ऑक्स वाला जो जैक है उसमें लगा दिया है। उसके बाद ये अपना रोटरी इनकोडर है, उसमें 4 pin coupler to coupler fitting है, ये देखिए। उसके बाद बचे तो बस इतने ही कनेक्शन है। और उसके बाद ये देखिए एफएम एंटेना का जो पॉइंट है वो इधर है अपना, इसमें आप देख पा रहे होगे। तो ये देखिए ये जो राउंड वाला है वहाँ पे अपने को एंटेना लगाना है, तो ये ब्लैक वायर उसका है। और ये है अपना माइक का वायरलेस एंटेना। इसको आप चाहे तो इसके अंदर भी लगा सकते हो, लेकिन थोड़ी ज़्यादा कवरेज के लिए मैंने इसको बाहर निकाल के रखा है, या फिर इसको आप थोड़ा लंबा करना चाहो तो भी कर सकते हो। यही कुछ है। चलिए सेट को ऑन करके इसके फंक्शन दिखाता हूँ।
तो देखिए अभी ये ब्लूटूथ मोड में है, अपना इधर ग्रीन लाइट आ रहा है। तो ये देखिए गाइज मैं अपना सोनी का जो पूरा ही बुक सेल्फ स्पीकर है, टू वे स्पीकर है, एक अपना मिड बास स्पीकर और अपना एक हॉर्न ट्वीटर लगा हुआ है। चलिए इसको कनेक्ट करते हैं। तो ये देखिए इस प्रकार से कुछ तो अपना ये हो गया है। अब इसके फंक्शन आप देख लीजिए, ये अपना ब्लूटूथ है। इस देखिए एफ एम ऑक्स, उसके बाद ब्लूटूथ और पेन ड्राइव लगाओगे तो पेन ड्राइव। उसके बाद इसको एक बार पुश किया है अपना bass plus nine to minus nine, treble plus nine to minus nine. उसके बाद इको अपने माइक का, ये देखिए सिक्सटीन से ज़ीरो, ये एन सी है वो माइक का वॉल्यूम है, ये देखिए सिक्सटीन टू ज़ीरो इस प्रकार से होता है। ये देखिए हमारा मेन इसमें जो यूनिट है वो है अपना ये कॉर्डलेस माइक। तो चलिए इसको आपको इस प्रकार से ओपन कर लेना है। इसमें दो डबल ए बैटरी लगेगी, तो चलिए इसको हम लगाते हैं। तो देखिए इस प्रकार से वापस से आपको इसको पैक कर देना है। तो चलिए इधर से ऑन करते हैं। तो ये देखिए, hello mic check, hello hello mic check. तो ये देखिए गाइस कुछ इस प्रकार से साउंड क्वालिटी है। और, और ये देखिए एम्पलीफायर से माइक इतनी दूरी पे भी कोई हमिंग आपको देखने को नहीं मिल रही है। तो चलिए इसके इको का जो फंक्शन है वो मैं बताता हूँ। ये देखिए इको इलेवन, अभी जो इको है वो है ज़ीरो। इसको फुल करते हैं तो अब आप सुन सकते हो साउंड क्वालिटी में कितना फ़र्क है। तो इस प्रकार से गाइस इसका माइक वर्क करता है। और इसमें मज़े की बात यह है कि हमने जिस प्रकार से कनेक्शन इसके किए है, आपको माइक यूज़ करने के लिए कोई भी इसमें मोड के साथ कुछ भी नहीं करना है। सिंपल से जब आपकी इच्छा हो माइक की स्विच ऑन करो और बोलने लग जाओ, आपका माइक वर्क करने लगेगा। तो कुछ इस प्रकार से बहुत शानदार तरीके से ये सीमलेसली वर्क कर रहा है। और ये जो अपना बार बार आवाज़ आता रहता है, जैसे एकदम नज़दीक एकदम नज़दीक ले गए तो आवाज़ आता है, ये देखिए बिल्कुल आवाज़ नहीं है। और इधर से इसका वॉल्यूम ये देखिए 44 अप्रोक्स इसका वॉल्यूम है, ये देखिए कोई हमिंग कोई आवाज़ नहीं है। तो इस प्रकार से हम पूरा सेट डिज़ाइन किया है। चलिए अब आप हेडफोन पहन लीजिए, हम साउंड क्वालिटी सुनते हैं और साथ में बीच में मैं माइक भी ऑन करके आपको दिखाने वाला हूँ कि किस प्रकार से सॉन्ग बीच सॉन्ग में या ब्लूटूथ या एफएम या आपका पेन ड्राइव जो भी चल रहा हो उसके साथ भी आप इसको वर्क में ले सकते हैं।
Hello mic check, hello hello one two three, hello hello mic check, hello hello. तो ये देखिए गाइस, सॉन्ग के बीच में भी आप इस प्रकार से माइक यूज कर।
तो चलिए गाइज अब बात करते हैं इस सेट का प्राइस क्या पड़ा है। ये अपने कस्टमर की डिमांड पे इस प्रकार का सेट रेडी किया हुआ है गाइज। तो इसका जो अप्रोक्स प्राइस है गाइज वो कस्टमर को पड़ा है।